राजस्थान विधानसभा के सात उपचुनाव की तारीख 15 अक्टूबर को चुनाव आयोग द्वारा घोषित की गई। उसी दिन राज्य सरकार के कैबिनेट मंत्रियों डॉक्टर KirodiLal मीणा और मदन_दिलावर के बीच विवाद की खबरें भी सामने आई। दिलावर के शिक्षा विभाग द्वारा दौसा जिले में एक ही जाति के 26 प्रिंसिपल के तबादले का आदेश जारी किया गया, जिस पर कृषि मंत्री KirodiLal मीणा ने कड़ी आपत्ति जताई। यह विरोध इतना तीव्र था कि दो घंटे के भीतर तबादले आदेश को वापस लेना पड़ा। आपको बता दें कि इससे पहले भी 13 अक्टूबर को स्थानीय निकायों में चार सौ छिहत्तर पार्षदों की नियुक्तियों का आदेश वापस लेना पड़ा था। साथ ही पुलिस सेवा में ओबीसी वर्ग को आयु सीमा में छूट देने का निर्णय भी सरकार को रद्द करना पड़ा। जलदाय विभाग में भी कई आदेश वापस लिए गए, जो सरकार के भीतर बढ़ते आंतरिक संघर्षों को उजागर करते हैं। भाजपा सरकार में मंत्रियों के बीच तालमेल की कमी साफ दिखाई दे रही है, खासकर भजनलाल शर्मा के नेतृत्व में। सरकार में मौजूद आंतरिक विरोधों का फायदा विपक्ष उठा रहा है। विपक्ष के हमलों के सामने सरकार का बचाव करने वाला कोई मजबूत चेहरा नजर नहीं आ रहा है। ऐसे समय में जब 13 नवंबर को सात उपचुनाव होने हैं, यह सवाल उठता है कि भाजपा इन चुनावों में कैसे जीत हासिल करेगी। जिन सात क्षेत्रों में उपचुनाव हो रहे हैं, वहां पहले से ही कांग्रेस, आरएलपी और बीएपी का कब्जा है। केवल सलूम्बर की सीट भाजपा के पास थी, लेकिन अमृतलाल मीणा के निधन के बाद वहां भी भाजपा की स्थिति कमजोर नजर आ रही है। लोकसभा चुनाव में 25 में से 11 सीटों पर विपक्ष की जीत ने कांग्रेस के हौसले पहले ही बुलंद कर दिए हैं। यदि इन सात उपचुनावों में भी भाजपा को हार का सामना करना पड़ा तो इसका सरकार पर गंभीर प्रभाव पड़ सकता है। हालांकि भाजपा नेताओं का दावा है कि पार्टी सभी सात सीटों पर जीत दर्ज करेगी, लेकिन सरकार और संगठन में व्याप्त आंतरिक कलह को देखते हुए यह दावा कमजोर लगता है। Janta Darbar News में फिलहाल के लिए इतना ही।